तो कैसे हैं आप सभी लोग एक बार फिर से स्वागत था आपका हमारी यूटूब चैनल स्टड़ी भी थी होगे इसमें कल किन ही कारणों से आपकी क्लास नहीं आपाई थी लेकिन बहुत ज़्यादा तनाव गरस्तों होके बहुत परिशान हो कि यह मत सोचना कि कब कंप्लीट होगा क्या होगा आज हम बहुत तो नाइंटी थी हैं ट्वेंटी नंबर की जो क्लास है क्रेस कोर्स की नाइटी डेज बहुत जल्दी में आपको जितना हो सकता है मुझस से उतनी जल्दी कबर करवाने की कोशिस करूँगा यानि आप मान के चलिए वीक में अगर आपकी साथ के साथ क्लासिस नहीं भी आई तो चार या पास क्लासिस क्रेस कोर्स की रहेंगी ही रहेंगी ठीक है आज क्रेस कोर्स रहेंगा फिर संडे तो चार क्लासिस तो यहीं कम्प्रीट हो जाएंगी और ध्यान रखना मैंने जो प्लान में है तीस क्लास से पहले आपकी हिंदी कम्प्रीट हो जाएगी ठीक है यह जो क्लास नमर 30 होगी उससे पहले आपकी हिंदी कम्प्रीट करने का पूरा मेरा टार्गेट अलावा जो आपका other section है चाहे उत्राखन है या current affair है या reasoning का portion है वो उसके बाद थोड़ा सा increase करूँगा क्योंकि एक major section जब हमारा complete हो जाएगा तो हमारा उसके साथ-साथी जैसे economy complete हो गया quality का section अब हमारा धेरे-देरे complete होगा और आज की class के बाद आपकी 11th class की quality end हो जाएगी ध्यान से सुनना आपकी 11th class सम्मिधान वाला जो सबसे महत्तुपूर NCRT के अंदर आपकी quality की जो class है वो आती है 11th class की भारती सम्मिधान वाली वो आज खतम हो जाएगा उसको आपको पढ अनुसूची ठीक है और इस 11- crude अनुसूची का संबंद भी बताया था मैंने आपको किसी से है यह जो 11-12 अनुसूची है पंचाइती राज से संबंदित है यहनी इसके आगे आपको पता होगा पंचाइती राज इंस्टूशन I was a judicial जो जोड़ी गयी थी 1993 से ठीक है 1993 से सबको पता है अब देखे इस से क्या क्या कुशन आता है 11 अनुसुची में जो पंचायती राज इस्टिटूशन से उनको कितने विषाई दिये गए है 29 विषाई दिये गए एक तो ये पॉइंट इंपोर्टेंट है यानि ये हाईलाइट कर देना कि अगर कभी पूछेगा पंचायतों को सम्भीधान द्वारा कितने विषाई हस्तगत किये गए है यानि कितने विषाईों पर अधिक्तम पंचायत अवर्तमान कानूं बना सकते है 29 विषाई यानि 29 सब्जेक्टें इस पर पंचायतों को कानूं बनाने का जैसे पेजल व्यवस्ता है जल परबंदन है प्रात्मिक और माध्यमिक सिक्षया है तकनीकी सिक्षया है तो जो छोटी मोड़ी लगुध्यों को गयरा इस पर पंचायत वर्क कर सकती है और एक सी ध्यान देना इन 29 विसायों में कौन सा राज जी किस अपने पंचायती राज यानि इस्थानी जो स्वसाशन है उनको कितने विसायी पर कानूं बनाने का अधिकार देगा हो राज जी का कामना ठीक है तो इसके नोट को पॉइंट करके नोट लिख जो राज सरकार राज सरकार राज सरकार अपने इस्तर से अपने इस्तर से इन 29 विसायों में से में से कितने विसायी कितने विसायी पंचायतूं को देते हैं यह थाई करती है कितने विसायी पंचायतूं को दें यह थाई करती है ठीक है या टाई करते हैं मतलब कहने का मतलब है कि अगर आपको समिधान ने कहा कि 29 विजविमा पंचायत कानून आ सकती है अगर question ये पुश्त है 29 विजविमा कानून आने का तो पंचायत क का दिखार है किसको कितने विजविशे दिये जासे हैं किस पर डिपेंड करता है, राजी सरकार पर डिपेंड करता है और ये पी आलाई को इग्यारवी अनुसुची में ये 29 विशाई हैं, ठीक है, ये आपको important question है, तो मैं आपसे personally request करूँगा, इन 29 subject में से आपको महत्तुपूर महत्तुपूर पढ़ के जाना चाहिए, एक काम करना Google करना, पंचायतू मतलब हस्तानात्रिया पंचायतू को दिएगे 29 विशाई एक बार सर्च लेना, या 11 अनुसुची के अंतरगर, जो 29 विशाई हैं, उसको सर्च लेना, अब आप को कि सर, एक ची सब जानते, तो आप एक चीज कॉमन सेंस लगाना, जब आप उन 29 विशाई को पढ़ोगे, देखोगे कौन-कौन से, तो एक कॉमन सेंस इस तरीके से आपको लगाना देखिए, छोटी मोटी चीज़े जो ग्रामीन स्तर पर पर पॉसिबल है, जरूरी नहीं कि राज्जी की ग्रामीन स्तर पर भी होने चाहिए, उस पर आपको पंचायतू के कानूं तो आपका आज का एक होमर्क ये होगा, 29 विशाई कौन से हैं, 29 विशाई, इसको याद मत करना, याद नहीं करना, इसको कैसे, आप क्वेशन क्या बुशता है, बता इससे क्वेशन जो आता है, पं क्या करोगे, उसको चेक करना, कि 29 जो सब्जेक्टे हैं, इसमें आप अपने आप से पूछना, खुद से पूछना, क्या ये महत्तपून है या नहीं है, जहां आपको डाउट होगा, आपको होगा, ये पंचायत को कैसे मिला, उसको हाइलाइट कर देना, तो ये भी पंचा काम करते, तो इस तरीके से एक होमर का आपका ये हो गया, ठीक है, इसके बाद अगला क्वेशन लिखो आप लो, तीन आर्टिकल में आपको पहले भी बता चुका हूँ, जो पंचायत में आरक्षन, ठीक है, पंचायत में जो आरक्षन है, उसका प्रावधान की अग है, आर दूसरा, पंचायतों ही तो राज चुनाव आयोग, यह है 243 का के, और तीसरा, राज वित्त आयोग जो पंचायतों की वित्ती स्तिति पर काम करते है, ठीक है, राज वित्त आयोग, ठीक है, यह है 243 का आई, यह 3 की 3 important question है, इसको आप लोग ध्यान लखना, अब आपको क्य है, देखो, अगर याद रहना, हमेशा पंचायत, अगर कभी question आता है, कि पंचायत का चुनाव कौन कराता है, तो उसमें राज चुनाव आयोग option मानना, यह पंचायतों के चुनाव कराने के लिए यह आयोग बनाया है, उस टाइम जैसे राज्य सभा के और बिधान सभा के लोगसभा के बिधान, जो पारिशाद है, इनके मलदा बिधान सभा जो है, या लोगसभा जो है, राज्य सभा है, इनके चुनाव जो कराता है, भारत का चुनाव आयोग कराता है, भारत का चुनाव आयोग, यह इलेक्शन कमिशन, लेकिन हमेशा या तक न, पंचायतों का नहीं तीन के तीन आटिकल आपको ध्यान अखने ठीक है इसके अलावा देखो पंचायतों से सम्मंदित महत्तोपूर्ण विशाई जैसे मैंने लिखे हैं लगूसी चाही होगा नहीं होगा पंचायत पे लगूसी चाही जल परबंदन वोटर का परबंदन ना तो आप कोई भ वतन भोगी बना के यानि परड़े के इसाब से को वतन दे इकलावा तकनीकी प्रशिष्ण भी दे सके ड़ेशे क्यों हें ट्यक्रेव के धिया और कि यह सब धने परबंदन लोगिया नमें का करते पंद्रह प्लस साथ ही बहुत आता है पेपल में ठीक है लोग लेखा समीति में बच्चों टोटल होते हैं अगर कुल सदस्चे पुछेगा 22 सदस्चे कितने होते हैं ध्यान रखना 15 सदस्चे होंगे इसके लोग सभा से और 7 सदस्चे होंगे राज्य सभा से तो क्वेशन यह पूछता है जो आपका लोग लेखा समीति है उसमें टोटल कितने मेंबर हो सकते हैं 22 मेंबर हो सकते हैं और इसमें लोग सभा से कितने सदस्चे होते हैं पंद्रह और राजिसभा से कितने सदस्चे होते हैं साथ अब देखां संसद में क्या होता ना बच्चों संसद सारा क कई उसकी committee's बनी होती हैं, समीटियां बनी होती हैं, उन समीटियों के माध्यम से उफ ही decision भी काम करती है, जैसे सदनका सतर नहीं चल रहा होगा, उस दौराण जो काम होगा, कई मामलु म में help करती हैं, समीटि कई मामलु में advice देती है. तो जो संशत की समीतियां होते हैं उसमें लोग लेखा समीति में कुल कितने 15 और 12 सदस्य होते हैं जिसमें से की 15 सदस्य लोक सबासे 7 सदस्य राजी सबासे इसी फिरकार एक क्वेशन होता है लोग लेखा समीति की जुड़वा बहन किसको कहा जाता है प्राकलन समीती जिस में की टोटल थाटी मेंबर होते हैं तो ये समीती सिर्फ और प्रेती की जुड़ागों की की जुड़वा बहन भी कहा जाता है ठीक है अब यहां आपको एक चीज़ ध्यान देना राली बात है जो आपको आना चाहिए वो क्या आना चाहिए मैं आपको आज का second home work के देता हूँ और इसी home work के साथ आपका 11th का जो सबसे major section है NCRT का quality के छेत्र में वो end हो जाएगा और वो क्या चीज़ है home work के आपको संसत की इस्ताई समीतियों के बारे में नाम रखना है ठीक है यानि इस्ताई समीतिया संसत की और संयुक्त समीतिया और दूसरा इसकी जो संयुक्त समीतिया है संयुक्त मतलब जहां इसमें लोक्षभा प्लस राज्यस्भा दोनों के मेंबर होंगे और इस्ताई मतलब जो पॉमानेड होती है ठीक है ऐसा नहीं कि एक साल के लिए न्युक्त करो फिर खतम कर दो ऐसा नहीं संयुक्त समीतियों के बारे में आपके सलमस का हिस्स्टा नहीं लेकिन NCRT के आधर में मैं चाहता हूं कि आपको यह आना चाहिए यहां से कुछन आ सकता है तो आप लोग ये काम करेंगे आश्टिक है दो हुमर के हैं संसथ की स्थाई और सभुट समीठी आपको ढूडनी हैं इसके अलावा आपको क्या देखना है मतब जो संसथ की संभुट समीठी यह आप लोग करो गया आश्टिक है Google पर अब देखना में क्या चीज है उत्राखं के प्रमुक राष्ट्री उध्यान या राष्ट्री नैशनल पार्क को पढ़ाऊं जैसे मैंने का कॉर्वेट नैशनल है गंगोत्री है नंदा देवी है फूलों की घाटी बगर यह चीज़े हैं तो मैं यह उमीद करता हूं कि आपको इसका छेतरफल लगभग एक मोटा मोट आइडिया यह सबसे बड़ा कौन सा है सबसे छोटा कौन सा है इसके साथ ही इसमें जो क्रम है यानि इस्ट से वेस्ट या वेस्ट से इस्ट का जो सिरीज है सबसे पूरू में कौन सा है इसके अलावा इस टाइप की जो चीज़ है यह पता होनी चाहिए कहने का मतलब है आप क्रम का मतलब आपको आज क्या करना है दिखो। मैं क्यूंके पढ़ा चुपा हूँ यहाँ पर टाइम खराभ हो जाएगा दुबारा उसे चिच्छको। राश्ट्री पार्क के लिखू। राश्ट्री पार्क का पस्ट्री पार्क का। मैं करम क्या होगा ठीक है यաղी मैं यह कहना चाहा रहा हूं कि आप क्या करना उत्राखन का मेप्ट्रेस करना देखना सबसे पस्सीम में कौन आख पर गंगो तरी कहां पर है केदार्नात वगरा कहा है नंदा देवी कहा है कवर बेट वगरा कहा है और शकोर्ड वन्य जी अभ ठीक है अब देखू रजाजी राष्ट्रि पार्क है यह आपको पता होना च स्व comprised करना आपको पता है जिम् कवेट पार्ड यहां कॉर्वेट पार्क कि छीक thoughtful कि Barbら puntos अब इसका छेत्रफल कितना है आपको ये exact पता होना चीए क्यों क्योंकि ये कभी-कभी छेत्रफल को मिलाने को question पूछ सकता है यानि ये क्या कर देगा चार राश्ट्री पार्क देदेगा उसका छेत्रफल देदेगा ऐसे मिलाना होगा तो मैं ये चाहता हूं कि जितने भी आज इसका छेत्रफल वगएर आपको completely क्या होना चीए पता होना चीए यानि इसका छेत्रफल कितना है ये आपको धंक से पता होना चीए किन जिलू में फैला है अलमोडा, नैनिताल और पॉड़ी यानि कभी question पूछता है कि Jim Corbett पार्क है नेशनल पार्क जो है कितने जिल नैनिताल पार्क कहा गया ये उनिस्टो सताओन में ये हुआ ये तो फिर बहुत बेसिक हो जाएगा ये तो फिर घिजीबिटी चीज़ें हो जाएगगी ये परिक्ष्यमानी में भी आपको मिलता है हर जगर मिलता है और उतना अगर पढ़ा रखा है पहले तो फिर तो ये मैं सपोज कभी निउस पेपर से संब्द इस question करा हूँ तो यह थोड़ना पढ़ाऊंगा कि अल्मोड आगबार कब निकला अल्मोड आगबार का पहला संपादगी तो बेसिक हो गया ना यह बहुत हलकी चीज है यह आपका भले ही रिविजन हो जाएगा लेकिन आपको जब चीज आती है तो उसको अनावश्यक दुबारा करना सही नहीं है ठीक है इसके बाद आपको देखने है क्या देखो छेत्रफाल आपको यह पता चल गया इसका ठीक है किसका हिस्सा है यानि कहीं न कहीं कॉर्बेट से अटेस करता है तो कॉर्बेट नैसल पार्क लिए दो ठीक है कार्बेट का प्याप में हिस्सा है कॉर्बेट का कॉर्बेट टाइगर रिजर्व का हिस्सा है इसको कार्बेट टाइगर रिजर्व ठीक है अब यहीं पर तो हुआ पे यहां से घ्यांस को पता होगा एक यहां पर थोड़ा सा कर्फूज होगा गुश्यूआ ये तो सब को बता होगा लेकिन अगर कभी यह गुच्छन पूचता है कि गोल्ड रिवर किसका अंड्य नाम है तो सुना नदी का नाम है ध्यान लगना यह कभी ऐसे इससे थोड़ा सा हट कि अगर मंन् Ple bisa ngayos, तो इसको आता है या नहीं आता है कौमेस्ट हो कारवेट का है कारवेट का मोजेव कहाकर है कोला है कौर्वेट का लेको इनकर मोजेव कहा कौमात का міh cum से संबंदे जो बिल्डिंग है जो भवन है वो कब बना था 1922 में तो वहां कोशन हटके हो जाता वो यह उम्मीद करता है कि एतिहासिक धरोहर है हमारे जितने भी छात्र पढ़ने वाले हैं जितने भी एक्जाम में बैठने जारें उनको यह चीजां पता होनी चाहिए गर अपने फ्रेम से ओपन करके जाओगे तो कुछ टब नहीं होता जितना अनावश्यक आप पढ़ते हो जितना फाल्तू आप पढ़ते हो आपको क्यों प्रॉब्लम है क्यों लेने के आपको देने पढ़ता है मिसा क्योंकि आपने अनावश्यक चीजा पढ़ी है आप एक आठाट दजस गंटे तक आप पढ़ाई करते हैं, लेकिन आपके साथ सबसे बड़ी समस्या कहना, आप वो चीज़ें ज्यादा पढ़ देते हैं, जिसका कोई बत्तब लिंक ही नहीं आपके एक्जाम से, जो पूछे ही नहीं जाती हैं, तो कॉर्बेट मुजियम जो है काला हैं, रामनगर के पास हैं, तो गर्जिया देवी मंदिर जो है किस नदी के तटपे हैं, गर्जिया देवी, यह कोसी नदी के तटपे, किस के, कोसी नदी के तटपे, यह कोशन में कभी-कभी देखने को मिल सकता है, कोसी नदी के तटपे हैं, ठीक है, और यह रामनगर नही था नंदा देवी जो राष्ट्री वो है नंदा देवी पीग कि हिमाले क्या किसका इससा है कुमाओ हिमाले गड़वाल हिमाले इस तरीके से नहीं तक अड़वाल हिमाले का तो नामी नहीं इस आजार पे उसमें तो कुमाओ हिमाले अपने आपने नेपाल हिमाले इस तरीके से उसको सेपरेट किया गया है तो ऐसे क्वेशन भी बुझते तो लेखो नंदा देवी बायो स्पेर जो है किन नद्यूं के किन परवस्रेण नंदा देवी बायो स्पेर जो है बच्छो जासकर वह महान हिमाले के बीच है यानि उसका संक्रमन छेत्र लिखो जासकर वह महान हिमाले महान हिमाले का संक्रमन छेत्र संक्रमन में ट्रांजिशन ठीक है संक्रमन संक्रमन चेत्र का मतलता है जहां दोनु के मतलब गूर्ण नहीं मिलते हैं थोड़ा थोड़ा मिलता है अभी बताता हूं इसके बाद अगला कुछन देखिए तो संक्रमन चेत्र बतलो जहां न जासकर का गूर्ण होगा जहां न महा अर्थार संक्रमन एक ऐसा छेत्र होता है बच्चो जहा दोनुगे प्रॉपर गोल्ड ना मिलके एक प्रकार का कुछ इसके होंगे कुछ इसके होंगे कहने का मतलब हरिद्वार ये है मैंने पहले भी एक्जामबल दिया था ये देरादुन है ठीक है इन दोनुगे एक संक्रम है आपको मैंने बता दिया अगला क्वेशन देखना नंदा देवी जो है परवद जो है तीन जिलू का हिस्सा है नंदा देवी लिखो कौन कौन सा चंबोली पितरागड़ बागेस्वर में ये अपने आप में स्रेणी इसकी क्या हुई है फैली हुई है अगला लिखो यहा गंगा धौली गंगा पुस्पावती खिरो गंगा आदी ये महत्वपूर्ण अदिया जो है अपने आपने अलगनंदा देवी परवत के आसपास से या उस रीजन से जो नंदा देवी बाइसपेर है उस रीजन से होके ही गुजरती है जिसमें आपको पता होना चाहिए अल अलगनंदा की साहिक नदिया भी है ये आपको मैंने पहले भी पढ़ा रखा है ये आपको ध्यान में रखना है अगला गुशन घंगरिया गाउं जो की ट्रेकर्स का लोगपिरिय सिविर है अब देखो इस तरीके से जब हम लोग क्या करता है परियाटन के छेत्र में जाते है तो आपर एक घंगरिया गाउं आता है बच्चो घंगरिया गाउं ठीक है जो की परियाटन जो की लिखो जो की ट्रेकर्स का लोगपिरिय सिविर है जो की ट्रेकर्स का एक लोगपिरिय सिविर है ये किन नदियों के मिलन बिंदु पर हम आपर पुस्पावतिवा हेम गं पुसपावति वह हमगनが की मिलन पर hmm आप देखो मैं क्या कहना चारहा हूं आप से मैं यह कहना चारहा हूं आप इसको हल्का माशमजना यह आज़र्नी घंगरिया गा liquid नंद डिबी पर्वत कि Ow fest gonna love तो ये गाउं पड़ता है तो वहाँ पर सिविर है एक प्रकार का लोग रेस्ट करते हैं वहाँ पर तो वह बहुत ज़्यादा बड़ा कैम्प भी है तब क्वेशन इस तरीके से परेटन के आधार पर यहां से पूछे जाते हैं ठीक है नेक्स लिखो आपको हेमकुंड साहिब चमोली में किस सिख गुरू ने 10 वर्स तक तब किया था गुरू गोविन्द सिंग ने ठीक है तो लिखो हेमकुंड साहिब चमोली में किस सिख गुरू ने 10 वर्स तक तब किया था गुरू गोविन्द सिंग ने ठीक है यानि कहीं न कहीं हेमकुंड साहिब से कौन से सिक्ष गुरू का संबंद है गुरू गोविन सिंग हेम कुंड साहिब में किस सिक्ष गुरु ने 10 वर्षत क्या क्या था तब किया था या 10 वर्षत ध्यान किया था लिख दो जो भी लिखते हो ठीक है लिखो गुरू गोविंद सिंग इनके 10 में गुरू थी गुरू गोविंद सिह नहीं किया था ठीक है अब हेम कुंड साहिब क हैं चमोली में बताने की ज़र्बत नहीं है सब आपको पता होना चाहिए ठीक हो नेक्स्ट व्केशन लिखो राजा जी जो नेशनल पार्क के तीन जिलू का हिस्टा है तीन जिले कौन-कौन से हैं दहरदून हरिद्वार और पौड़ी यह राजा जी नेशनल पार्क का बस्त बस्तिक है राजा जी प्लस मोतिकूर ठीक है राजा जी प्लस मोतिकूर और तीसा जो था आप नया में चिला विलाई यानों के विलाई से चिला नेशनल पार्क है इन तीन को आपस में मर्ज कर दिया गया, मर्ज करने के बाद राजा जी नेशनल पार्क के अपने आप में अस्तिक्तुमाया था, इन तीन जीलों में ये है, ठीक है, नाइटे जीलों में इनका विला ये हुआ था, इसके बाद ही राजा जी नेशनल पार्क के अस्तिक्तुमा इस तरीके से आपको। यास प्रहुत है। अगला गुश्यर मैं लिखनाा आपको। ये मतलब जो राजा जी है गंगा वो सॉंग नदी यहां से investir ये से फ्लो ती है। गंगा加 सॉंग नदी है। इस खेत्र में। क्योंकि गंगाि क्रीधवार के आपकोनाocar Dieu प्रकार से जो राजाजी वाला है वो हाथियों के लिए जाना जाता है अब यह एक चीज आपको यह ध्यान दकने जो एसी आई हाथी है उसका जो तरफस्यमी सीमा है यानि बाउंडरी है सपोज हम यह एक मतलब बनाते हैं यह है यह है यह फूरे में सपोज बाइचांस आपक ये north हो गया, ये east है, ये south है और ये west है, उत्तर मतलब north, west मतलब south, मतलब ये ठीक है, sorry, west मतलब पस्यमी, north और west, इसकी जो सीमा है, कहीं boundary, यानि ये, यानि लास्ट कोना जो है, ये चेतर राजाजी का है, बागी ACM और जगह भी पाई जाते हैं, तो उत्तर पस्यमी सीमा हाथ ये चेतर राजाजी नेक्स पार्क ये पास आके खतम होती है, तो अगला कुशन आपने लिखना है, कौन सा चेतर BCI हाथियों की उत्तर पस्यमी northwest सीमा है, बाउनडरी है, तो अपने आप मों कौन सा हो जाए गई, राजाजी ठीक है, राजाजी नेक्सल पार्क अपने आप पसू लोक यह लगा कि आपको ध्याल का ड्यान किता है। लोग और चिला वेराज रिसी केस में ठीक है और रिसी केस कहां पढ़ता है अपने आप में देहरादुन में पारता है ये कुश्ण भी आपको पता होना चाहिए अगला लिखो गंगोत्री राष्ट्री पार्क ये बना था बच्चो 1989 में यानी 1989 में इसके क्या की गी थी स्टाप नगी की थी 1989 में एक वेराष्टन भी आपको आना चाहिए और इसका छेत्र भल भी आपको पता उना है मैं आज थे का होमर्क दिया है लिखो उत्राखन का लद्दाक कि सेत्व को गहा जाता है उत्राखन का लद्दाक ये है बत्तो नेलांग घाटी को उत्तरकासी में ठीक है नेलांग वैली नेलांग घाटी ये गंगोत्री के ही पास है ठीक है ग्रेस मकालीन राजधानी यह है अपना आप में बिंसर, अलोड़ा वाला ठीक है? बिंसर में इसकी ग्रेस मकालीन राजधानी यह आपको ध्यान बढ़तना होगा अब देखे इससे आगे जैसे कई बच्चे का मैसेज आता है सर हमारा फोरेस्ट काड का एक्जाम है हमारे भी वोले एक कुछ ने का मतलब उनका ये कहना था जितना मैं समझ पा रहा हूं वो ये कह रहे थे कि सर थोड़ा सा आप हमें computer और रिजिनिंग के क्वेश्चन करा देश, सम्भावता में यह समझ रहा है, क्योंकि उनका यह कहना था, उत्राखन तो बहुत है, सोर्स मतलब आपने पहले करा रहा है, क्या हुआ, क्रेस कोर्च जी जितना कवर हो पाता है, नी तो हमने जिला स्रीज, इंडिविजुल टॉपिक स्रीज, उत्राखन हिस्ट्री, परिक्षामानी, यह कर रखी है आपकी क्लासिस ते, तो हमें फाइदा तो होई जाएगा, दूसरा जी एस के परिपेक्षि में उनका यह कहना था, सर, जी एस स्टड़ी भी चियोगेश 2.0 पे आप चला ही रहे हो, उसको पढ़ा ही रहे हो, साथी हम लोग इसको कवर कर रहे हैं, बागी चैनल में पढ़े ही हैं आपके, लेकिन कम्प्यूटर और रिजिनिंग पर कॉन्पिटेंस नहीं आपा रहा है, अब देखिए, जितना मैं समझ पा रहा है, अभी अगर आपका जुलाई में एक्जाम होता है, तो जैसे आज प्रतेवाला एंड कर दूंगा, उसके बाद थोड़ा सा हलका हो जाएगा हिंदी का सेक्षन क्यों, क्योंकि फिर में टॉपिक जिसे संधी से कुष्ण आते हैं, वह बसता है, बिलो मिलोम तो आपको खुदी पढ़ने पर यावा, चै मैंने आपसे पहले का है, उसका एक ही उत्राखन का जो आपका साहित्ती वाला पुर्चन है, उसके संबंदित फैक्ट मुझे कराने है, और मुझे रखता कि अगर मैं चार-पास क्लास के दौरान उसको बताते रहूं, तो आपका उसके काम बन जाएगा, बहुत ज़्यादा तनाव ग्रस्त, सारी की सारी कहानिय पर दें, इंपोर्टेंट देखने है, और क्वेशन यही आता है, जो कही नगी चर्चित रहा हो, जैसे ही आपका 25, 27 कलास होंगे, 28, 29 कलास होंगे, चलो 30 कलास मानगी जलो, 30 कलास के बाद हिंदी मेरी एंड हो जाएगी, हिंदी जैसे ही एंड होगी, तो मेरा जो अगला फ पुछे जाते हैं, लेकिन UK SSC की इस तरफ पर बहुत ज़्यादा वंडे एक्जाम में यह क्वेशन नहीं आता है, ठीक है, तो मेरा जो प्रियास रहेगा, आप लोगं को इसके बाद, जैसे दो तिन कलास उपसर्ग परते कराने के साथ ही, आपका जो मेजर सक्षन है, कौन पुलिस कॉंस्टेबल है, या पुलिस दौरोगा है, या इसके अलाब आपका कौन सा पठवारी लेक पाली, सप्टेमबर, अक्टोबर ही होने, तो इसमें तो 90 क्या, उसके बाद तो जो बसता है, जो बेसिक क्वेशन है, मैं चाहूं तो 120 दिन के क्रेस कोर्स करा दो आपक हैं, 10-20 दिन यहां के बच्चे, वहां कभी वीडेस आ रहे सकते, तो मैं जो इन 20-25 क्रेस कोर्स, या आज रगभग 19 क्लास, या पचास क्लास तक आपको मौका मिलेगा, या पहली की 50 क्लास आपके एक्जाम तक कंप्लीट हो जाएंगी, तो इन 50 क्लास में मैं पूरी कोशि सेसन में डाल देना, ठीक है, होफ़ुली आज हिंदी में नहीं दे पाए, कोई बात नहीं अगले दिन दे दूगा, फिर मिलते हैं अगले सेसन पर अपना ध्यान रखिए, थेंक्यों